जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं the army boy YouTube channel. तो आज हम डिस्कस करेंगे Ram Singh Yadav की बुक का प्रैक्टिस सेट नंबर पाँच, जो कि आपके आने वाले इंडियन आर्मी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे। सभी के सभी क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, जिसमें आपको भी अपना प्रैक्टिस सेट है साथ में लगा के चलना है। अगर आपने ये प्रैक्टिस सेट अभी तक नहीं देखा हुआ है तो आपको 50 क्वेश्चन में से आपके कितने सही रहेंगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और एग्जाम से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन रहता है तो आप मुझे इस नंबर पर भी व्हाट्सएप कर सकते हैं। और सभी के सभी क्वेश्चन जो है आपके स्पेशल जीडी और ट्रेडमैन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है, सन 2022 में शीतकालीन ओलंपिक विंटर ओलंपिक प्रतियोगिताएं कहाँ होंगी? जो आपके विंटर ओलंपिक या शीतकालीन ओलंपिक है 2022 के या कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो ये आपके बीजिंग चीन में आयोजित किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दो आता है, चोल साम्राज्य का अंत किसने किया था? तो चोल साम्राज्य का अंत जो है वो कब हुआ था? 1210 के 1310 के करीब जो है वो चोल साम्राज्य का अंत हुआ था। किसने करा था? मालिक काफूर ने, ठीक है, मालिक काफूर ने जो है वो अंत करा था। और मालिक काफूर जो है किसका सेनापति था? ये आपका अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था। तो अलाउद्दीन खिलजी जो है इसका आंसर ये भी हो सकता है, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने सेनापति मलिक काफूर को भेजा था, जिसने चोल साम्राज्य का अंत करा था 1310 के करीब में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब करी थी? महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की जो शुरुआत करी थी 1920 में करी थी। क्वेश्चन नंबर चार आपका आता है, क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा जो है ये ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर पाँच है, ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ स्थित है? ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है ये आपका कहाँ पड़ता है? ये आपका कानपुर में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, उन्नीसवां 2022 का एशियाई खेल कहाँ खेले जाएंगे? जो आपके उन्नीसवां संस्करण होगा एशियाई खेलों का, जो कि 2022 में खेले जाएंगे, ये कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो आपके हांगझोउ चीन में खेले जाएंगे। और 2021-22 के जो शीतकालीन ओलंपिक हैं वो भी आपके बीजिंग में खेले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जीव सबसे प्रथम अंतरिक्ष में भेजा गया था? तो कुत्ते को जो है वो सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, मनिका बत्रा, ठीक है, मनिका बत्रा किस खेल से संबंधित है? तो मनिका बत्रा जो है ये टेबल टेनिस से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत द्वारा बनाया गया यूएवी, ठीक है, यूएवी का नाम बताइए। तो भारत द्वारा जो यूएवी बनाया गया था उसका नाम निशान था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, फतेहपुर सिकरी में इबादत खाना किसने बनवाया था? तो फतेहपुर सिकरी में जो इबादत खाना है वो अकबर ने बनाया था, ठीक है। और फतेहपुर मैक्सिमम जितनी भी फतेहपुर सिकरी में चीज़ें हैं वो आपकी किसने बनवाई थी? वो अकबर ने ही बनाई थी, जैसे बुलंद दरवाजा हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो साइंस डे जो है आपका कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को आपका साइंस डे मनाया जाता है। क्वेश्चन आता है राष्ट्रीय मतदान दिवस कब मनाया जाता है? तो मतदान दिवस जो है आपका 25 जनवरी को मनाया जाता है। क्वेश्चन आता है राष्ट्रीय युवा दिवस जो कि स्वामी विवेकानंद की याद में मनाया जाता है, ये कब मनाया जाता है? या फिर स्वामी विवेकानंद की जयंती को मनाया जाता है, ये कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को आपका राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और एक और डेट आपको याद रखनी है, मार्च मंथ से आपकी 22 मार्च, ठीक है, 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो जल दिवस जो है, ठीक है, विश्व जल संरक्षण दिवस जो है आपका 22 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है हॉटलाइन क्या है? ठीक है, हॉटलाइन जो है ये क्या है? तो यह एक प्रकार की दूरसंचार कड़ी है, ठीक है, हॉटलाइन जो है एक प्रकार की दूरसंचार कड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? बुल फाइटिंग जो है ये किस देश का राष्ट्रीय खेल है? ये स्पेन का राष्ट्रीय खेल जो है वो बुल फाइटिंग है। क्वेश्चन आता है जापान का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो जापान का राष्ट्रीय खेल जो है वो आपका जूडो है। क्वेश्चन आता है कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो कनाडा का राष्ट्रीय खेल आपका आइस हॉकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यूएसए का मोस्ट इंपोर्टेंट है, यूएसए का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो यूएसए का राष्ट्रीय खेल आपका बेस बॉल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 14 है, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन पर कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो ये आपका ईद उल मिलाद, ठीक है, ईद उल मिलाद जो है ये आपकी मोहम्मद पैगंबर के दिन मनाई जाती है। और तीन ईदें आती हैं, ठीक है, साल की तीन तीन ईदें आती हैं और तीनों दिन जो है वो नेशनल हॉलिडे होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जलीकट्टू, ठीक है, जलीकट्टू किस खेल का, किस राज्य में मनाया जाता है? जलीकट्टू खेल जो है ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो जलीकट्टू जो है ये आपका कहाँ? तमिलनाडु में मनाया जाता है। जनरल साइंस का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन है एसआई पद्धति में बिजली की इकाई क्या है? तो एसआई पद्धति में आपको बिजली की इकाई बितानी है, तो बिजली की इकाई होती है आपकी एम्पियर। क्वेश्चन आता है विद्युत आवेश की एसआई इकाई क्या है? तो विद्युत आवेश की जो एसआई इकाई होती है वो कॉलम या फिर कुलाम होती है, ठीक है, कुलाम करके होती है, आपको ये भी देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है विद्युत प्रतिरोध, ठीक है, विद्युत प्रतिरोध की एसआई यूनिट क्या होती है? तो विद्युत प्रतिरोध की ओम होती है और ओम को इस तरह दर्शाया जाता है और कुलाम को सी बनाया जाता है, ठीक है, एम्पेयर को ए लिखा जाता है, बाकी आपको देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दर्पण के मध्य भाग को किस नाम से जाना जाता है? तो दर्पण का जो मध्य भाग होता है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो इसमें से कोई भी ऑप्शन नहीं होगा। दर्पण का जो मध्य भाग होता है उसे गोलीय दर्पण, ठीक है, गोलीय दर्पण के नाम से जाना जाता है। अगर बिंदु पूछा जाए, ठीक है, बिंदु पूछा जाए तो वक्रता बिंदु, ठीक है, वक्रता केंद्र, वक, वक्रता का केंद्र, ठीक है, वक्रता का केंद्र, ये दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, या फिर गोलीय दर्पण या फिर वक्रता का केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है गिरती हुई तत्वों की क्या विशेषता होती है? जैसे कोई भी तत्व होते हैं वो गिरते हैं, उनमें क्या पाया जाता है? गुरुत्वाकर्षण, त्वरण या फिर चाल। तो गिरते हुए तत्वों में जो है वो त्वरण पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है सबसे हल्की धातु का नाम बताइए। तो सबसे हल्की धातु जो होती है आपकी लिथियम होती है, ठीक है, सबसे हल्की धातु जो होती है आपकी लिथियम होती है। और सोडियम से आपको याद रखना है इसे केरोसिन के तेल में रखा जाता है। और सबसे नरम धातु जो होती है जो चाकू से काटी जा सकती है जो आपकी सोडियम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर 20 है, किसी सेल की या किसी सेल का सही ईएमएफ मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? यानी किसी भी सेल की हमें ईएमएफ मापनी होगी तो उस सेल या फिर किस यंत्र का प्रयोग करेंगे? पोटेंशियोमीटर, ठीक है, पोटेंशियो का मीटर, पोटेंशियोमीटर का प्रयोग जो है वो ईएमएफ मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नाभिकीय संलयन क्रिया होती है। नाभिकीय संलयन जो है ये किसमें होती है? हाइड्रोजन बम में नाभिकीय संलयन होता है। और नाभिकीय विखंडन जो है ये किसमें होता है? परमाणु रिएक्टर में, ठीक है, परमाणु रिएक्टर या न्यूक्लियर रिएक्टर में जो है आपका नाभिकीय विखंडन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, स्तनधारी जीव किनसे विकसित हुए हैं? स्तनधारी जीव जो है ये किनसे विकसित हुए हैं? सरीसृप, ठीक है, सरीसृप जो है ये आपके स्तनधारी जीव जो है वो विकसित हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, चर्म के ऊपरी परत को क्या कहते हैं? चर्म के ऊपरी परत को क्या कहते हैं? एपिडर्मिस। एपिडर्मिस जो है चर्म के ऊपरी परत को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यकृत द्वारा स्राव किया गया वाइल कहाँ जमा होता है? तो जो यकृत द्वारा स्रावित यानी छोड़ा गया जो वाइल होता है ये कहाँ जमा होता है? ये गॉल ब्लाडर में, गॉल ब्लाडर में ये आपका जमा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, निम्न में से किसमें कार्बोहाइड्रेट सबसे अधिक पाया जाता है? तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो आप चावल में सर्वाधिक पाया जाता है, और प्रोटीन की बात होती तो मांस में सर्वाधिक प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, खून के परिचलन की खोज किसने की थी? तो खून के परिचलन की खोज जो करी थी वो हार्वे ने, विलियम हार्वे ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, यदि किसी घोल के H plus को 10 गुना बढ़ा दिया जाए तो पीएच क्या होगा? ठीक है, किसी जो घोल जो है उसका H plus जो उसे 10 गुना बढ़ा दिया जाए तो पीएच पर क्या फर्क पड़ेगा? तो एक घटेगा, ठीक है, एक कम हो जाएगा, जो पीएच वैल्यू जो है वो एक कम हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, निम्न में से सबसे ज्यादा हाइड्रोजन वाइंडिंग किसमें पाया जाता है? तो सबसे ज्यादा हाइड्रोजन वाइंडिंग जो है किसमें होती है? एच एफ में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, पेशाब में शक्कर ग्लूकोज का पता लगाने के लिए किस परिक्रमी का उपयोग किया जाता है? पेशाब में शक्कर या ग्लूकोज का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? वेरिडिस, ठीक है, वेरिडिस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, निम्न में से कौन सा विद्युत कुचालक है? ठीक है, विद्युत का अच्छा चालक नहीं है जिसे कुचालक कहा जाता है। अगर ये सुचालक होता तो अच्छा चालक होता, ठीक है, जैसे एल्यूमिनियम हो गया और ग्रेफाइट जो होते हैं विद्युत के अच्छे सुचालक होते हैं, और कुचालक हीरा जो होता है विद्युत का अच्छा कंडक्टर नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आता है, रीजनिंग का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है, श्रृंखला आपको दी हुई है, मिसिंग नंबर आपको ज्ञात करना है। पहले लिख लेते हैं तैंतीस, अट्ठतीस, चौबीस, नेक्स्ट आपको ज्ञात करना है उन्नीस और अठारह। सिंपल सा है, माइनस कर दो, ठीक है, इसमें से कितने कम हुए? इसमें से पाँच माइनस कम हुए, तैतीस में से पाँच माइनस करोगे अट्ठाईस, अट्ठाईस में से कितने माइनस करोगे? चार माइनस करोगे तो आपके पास चौबीस, चौबीस आ जाएगा। इसमें हमें पता नहीं है कितने माइनस है, इसमें भी हमें तभी ज्ञात होगा अगर नेक्स्ट नंबर अभी ज्ञात होता है, और इसमें से माइनस एक हुआ है तब आपके अठारह हुए। यहाँ पर आपके माइनस चार हो रहे हैं, माइनस माफ करें माइनस पाँच हो रहे हैं, माइनस चार हो रहे हैं, माइनस तीन करते हैं, कितना आ जाएगा आपके पास, कितना आ जाएगा आपके पास इक्कीस आ जाएगा, और इक्कीस में से माइनस दो करोगे तो उन्नीस आपके पास आ जाएगा, ठीक है, तो माइनस तीन यहाँ होंगे, ठीक है, चौबीस में से माइनस तीन होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, धागा जो है आपका कपड़ा से संबंधित है, धागा जो है आपका कपड़ा से संबंधित है, तार जो है ये आपकी किससे संबंधित होगी? ऑप्शन आपके रस्सी, जाली, छलनी या फिर टेलीफोन। जल्दी से बताइए, तार जो है आपकी किससे संबंधित होगी? जाले से संबंधित या जाली से संबंधित होगी तार आपकी।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है अंग्रेजी वर्णमाला को यदि विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो कौन सा अक्षर आपके बाएं से सतारवें अक्षर से बाएं पंद्रहवां अक्षर होगा। सबसे पहले बोलता है ए बी सी जोड़ी होती है हमारी ए से जेड तक होती है, इसे हमें विपरीत यानी उल्टा लिखना है। तो उल्टा कैसे आएगा आपका, जेड से ए तक आपकी ये आएगी, ठीक है। फिर बोलता है कि कौन सा अक्षर आपके यानी मेरी तरफ के बाएं से, तो बाएं का साइड कौन होगा, मेरा लेफ्ट साइड जो, ठीक है, लेफ्ट साइड जो है मेरा बायां होगा। तो लेफ्ट साइड आपका क्या आ रहा है, जेड आ रहा है। तो जेड से आपको उल्टी गिनती स्टार्ट करनी है, Z Y X W B, यहाँ से लेकर आपको सतारह नंबर तक गिनना है, ठीक है। सतारह नंबर आपका कहाँ पर जाकर आएगा, जे नंबर पर, ठीक है। जे जो आपका आएगा वो सत्रह नंबर पर आएगा। फिर बोलता है जे से, ठीक है, सतारह अक्षर हमने ले लिए, इसके बाएं से, अब जे से बायां कौन होगा, बायां नहीं लेफ्ट साइड कौन होगा, लेफ्ट साइड तो यहाँ होगा, ठीक है, ये यानी मेरी दूसरी साइड। अब मुझे यहाँ से शुरू करना है, ठीक है, जे से बाईं ओर शुरू करना है। तो जे से पहले आता है के एल एम, ऐसे करके मुझे कितने नंबर पर जाना है, पंद्रह अक्षर जाना है। तो पंद्रहवें अक्षर पर कौन आएगा, पंद्रहवें अक्षर पर हमारा आएगा वाई, ठीक है। पंद्रहवें अक्षर पर कौन आएगा, वाई आएगा। तो सही आंसर क्या होगा, वाई जो है, ठीक है, वाई इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अच्छा है, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, यदि एक्स तथा वाई भाई हैं, एक्स और वाई जो हैं ये दोनों क्या है, भाई हैं, और एक्स की बहन जेड है, जेड जो है वो एक्स की बहन है, तो वाई भी क्या लगी, वाई की भी बहन लगी। फिर बोलता है क्यू का भाई पी है, ठीक है, क्यू कोई मान लिया कोई पर्सन है, उसका भाई जो है वो क्या है, पी है। फिर बोलता है वाई की बेटी क्यू है, ये वाई जो है इसकी बेटी कौन है, क्यू है, ठीक है, ये क्या लगी, इसकी बेटी लगी, ये बहन थी इन दोनों की, ठीक है, जेड इन दोनों की बहन थी, ये इसका भाई था। फिर बोलता है पी का चाचा कौन होगा, पी का चाचा, ठीक है, पी का चाचा, ये दोनों भाई बहन हैं, ठीक है, ये इसकी बेटी है तो इसका पापा लगा, ठीक है, ये इसकी बेटी है तो इसका पापा लगा। चाचा कौन हुआ, चाचा जो है वो एक्स हुआ, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बोलता है यदि दक्षिण पूर्व पूर्व बन जाए, ठीक है, दक्षिण पूर्व जो है उसे पूर्व बना दिया जाए, उत्तर दक्षिण को पश्चिम बना दिया जाए, दक्षिण पश्चिम को दक्षिण बना दिया जाए तथा इसी तरह अन्य भी परिवर्तित हो जाएं तो उत्तर क्या बनेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर उत्तर दक्षिण, यहाँ आपका पूर्व आएगा और यहाँ पर पश्चिम आएगा। एक और बना लेते हैं, बोलता है कि दक्षिण पश्चिम को, ठीक है, मान लिया दक्षिण पश्चिम आपका कहाँ आएगा, दक्षिण और पूर्व, माफ करिए दक्षिण और पूर्व, दक्षिण यहाँ पर आपका यहाँ है, दक्षिण जो है आपका, ठीक है, अब लेते हैं दक्षिण जो है हमारा यहाँ और पूर्व आपका यहाँ है, यहाँ आपका दक्षिण पूर्व बीच में आ जाएगा, ठीक है। दक्षिण पूर्व आपका ये क्या बन जाता है, ये आपका पूर्व बन जाता है, ठीक है, ये आपका पूर्व बन गया। और उत्तर और दक्षिण जो है, ठीक है, उत्तर और पश्चिम आप करें, उत्तर और पश्चिम, उत्तर और उत्तर ये आपका यहाँ है और पश्चिम यहाँ है, उत्तर पश्चिम आपका बीच में आएगा, ये बीच में आ गया उत्तर पश्चिम, इसे हम क्या मान लेंगे, ये आपका पश्चिम बन जाएगा, ये आपका पश्चिम बन गया। फिर बोलता है कि दक्षिण पश्चिम, ठीक है, दक्षिण पश्चिम जो है इसे दक्षिण बना देते हैं, ठीक है, दक्षिण और पश्चिम जो है ये वाले दक्षिण और पश्चिम जैसे क्या बना देंगे, इसे हम दक्षिण बना देंगे, आपका दक्षिण आ गया, ठीक है, ये आपका दक्षिण आ गया। फिर से लिख देता हूँ इसे, ये आपका क्या आ गया, ये आपका दक्षिण आ गया, ठीक है, ये आपका क्या बन गया, उत्तर दक्षिण, यहाँ पर आपका दक्षिण बन गया, यहाँ पूर्व पश्चिम दक्षिण, ऊपर क्या आएगा, ऊपर आपका सीधा ही उत्तर आ जाएगा, ठीक है, एक उत्तर ही बचा है जो आएगा, ठीक है। फिर बोलता है उत्तर क्या बनेगा, उत्तर जो है, ठीक है, उत्तर जो है आपका क्या बनेगा, ये आपका उत्तर और पूर्व, ठीक है, उत्तर और पूर्व बनेगा, ठीक है। उत्तर पूछा हुआ है, आपका उत्तर जो आ रहा है ये किस दिशा में बनेगा, ये आपका किस दिशा में बनेगा, यहाँ से देखो ये आपका एक साइड उत्तर है और एक साइड पूर्व है, उत्तर पूर्व में बनेगा, तो उत्तर पूर्व ऑप्शन नंबर।